महान चाणक्य द्वारा रचित chanakya niti. श्लोकेन व तदर्थन पादेनिकाक्षरेण वा अबंध्यम दिवसम कुर्यात् दानाध्यायन कर्म भी। तेरह। भावार्थ व्यक्ति को एक श्लोक वैदिक मंत्र या आधे श्लोक या श्लोक के एक चरण, भाग अथवा एक अक्षर का ही अध्ययन करके उस पर चिंतन मनन करना चाहिए। इतना भी न कर सके तो दान ही करे, लेकिन दिन को सार्थक करे, व्यर्थ न जाने दे। एक व्याख्या। इस श्लोक में आचार्य चाणक्य ने समय के महत्व को जानकर स्वाध्याय करने पर बल दिया है। वे कहते हैं कि व्यक्ति को समय व्यर्थ नहीं खोना चाहिए। यदि वह कुछ भी न कर सके तो वैदिक मंत्र के एक श्लोक का नित्य अध्ययन कर उस पर मनन करे। एक श्लोक को न पढ़ सके तो आधे श्लोक को पढ़े, आधे श्लोक को भी न पढ़ सके तो श्लोक का एक चरण ही पढ़े, एक चरण भी न पढ़ सके तो एक अक्षर ही पढ़कर उसका अर्थ मनन करे। यदि इतना भी करना उसके वश का नहीं है तो दान ही करे, लेकिन समय को व्यर्थ न जाने दे। सत्य है कि समय बड़ा कीमती होता है। जो समय गुजर जाता है वह लौटकर कभी नहीं आता, न ही उसे पकड़कर बांधा जा सकता है, क्योंकि समय के सिर पर बाल आगे की ओर झुके होते हैं, पीछे से वह गंजा होता है। अतः समय निकलने पर उससे पकड़ा नहीं जा सकता। पकड़ना है तो ही पकड़ना होगा। मेक शुरू न करने से कुछ करना अच्छा है, यह कहावत प्रसिद्ध है। श्रीमद् भगवद गीता के कर्मयोग में भी यही बात कही गई है कि मनुष्य को सतत कर्म करते रहना चाहिए। कर्म करना ही उसका स्वभाव है। बिना कर्म किए वह एक क्षण भी व्यतीत नहीं कर सकता है। फिर यह मनुष्य शरीर भी कर्मयोनि कहलाती है। इसी योनि में आकर जीव कर्म कर सकता है। अन्य योनियां तो केवल भोग योनियां हैं जिनमें रहते हुए भोगों को ही भोगा जा सकता है। इसीलिए देवता भी मनुष्य योनि को पाने के लिए सदैव लालायित रहते हैं। लेकिन यह मनुष्य योनि बड़ी दुर्लभ है। चौरासी लाख योनियां भोग लेने के बाद मनुष्य योनि मिलती है, जिसमें आकर मनुष्य आत्मोत्थान का कर्म कर सकता है। चौरासी लाख योनियों का धर्मों ग्रंथों में वर्णन करते हुए बताया गया है कि इनमें से तीस लाख पेड़ पौधे, सत्ताईस लाख कीड़े मकोड़े, चौदह लाख पक्षी, नौ लाख जल के जीव जंतु व चार लाख पशु योनियां हैं। इसलिए मनुष्य को स्वाध्याय करते रहना चाहिए। स्वाध्याय से ही उसका सर्वांगीण विकास संभव है। स्वाध्याय से ही विवेक जागृत होता है। कहा भी गया है कि रटत रटत अभ्यास के जड़मती होता सुजान, रसरी आवत जाते सिर पर परत निशान। इसलिए व्यक्ति को कर्मशील बनना चाहिए, न कर्महीन। कांतावियोग स्वजनापमान ऋणस्य शेष कुनृपस्य सेवा दरिद्र भावो विषमा सभा च विनाग्निनते प्रधानती कायम। चौदह। भावार्थ पत्नी वियोग, स्वजनों से अपमान, ऋण का शेष रह जाना, दुष्ट राजा की सेवा, दरिद्रता, दुष्टों व स्वार्थी जनों की संगत या उनसे घिरे रहना, ये रहती हैं। कुछ बातें ऐसी हैं जो बिना ही अग्नि के हर समय शरीर को जलाती व्याख्या आचार्य चाणक्य द्वारा वर्णित उपरोक्त बातें अग्नि के समान दाहकता वाली हैं। अग्नि शरीर को जलाती है, लेकिन उपरोक्त वर्णित बातों से पीड़ित व्यक्ति मन ही मन कुढ़ता हुआ अपने शरीर को नष्ट कर लेता है। यही भाव है यहाँ चाणक्य का। यदि व्यक्ति का किसी भी कारण पत्नी से वियोग हो जाए तो वह मन की बात किसी अन्य से नहीं कह पाता। पत्नी ही पति की सच्ची मित्र होती है। यहाँ यह भी समझ लेना चाहिए कि एक स्त्री के अनेक रूप होते हैं। वह पत्नी होते हुए भी एक साथ माँ, बहन, बेटी की भूमिका निभाती है। जब पत्नी खाना बनाकर देती है तब वह माँ का रूप होती है। जब वह पति की किसी समस्या को जानकर उसका हल करती है तब बहन का रूप होती है, क्योंकि भाई की समस्या का हल बहन से बढ़कर संसार में कोई नहीं कर सकता। इसी तरह जब वह पति से अपनी किसी प्रिय वस्तु पाने के लिए तकरार सी करती है तब वह बेटी का रूप होती है, क्योंकि बेटी ही पिता से जिद बहस करके अपनी मांग मनवा लेती है। उपरोक्त के अतिरिक्त जब स्त्री शैया पर होती है तब वह वास्तव में पत्नी अर्धांगिनी होती है। आगे चले तो व्यक्ति को जब स्वजनों से अपमानित होना पड़ता है तो यह उसके लिए सबसे बड़े दुख की बात है। ऋण लेकर न चुका पाने की स्थिति इससे भी अधिक दुखदायी है। ऐसे व्यक्ति का मरण ही समझना चाहिए, कारण कि तब ऋणदाता उसकी इज्जत सरेआम नीलाम करने से नहीं चूकते। अतः प्रयास यही होना चाहिए कि शनैः शनैः ही सही ऋण से मुक्त होने का प्रयास करें। दुष्ट राजा या मालिक की सेवा करने वाला सिवाय अपमान के कुछ नहीं पाता। दरिद्रता जीवन का सबसे बड़ा अभिशाप है। दरिद्र या निर्धन को कोई नहीं पूछता। इसी तरह दुष्टों का संग भी अग्निसम दाहकता वाला है। भाव यह है कि अग्नि शरीर को एक बार में ही जलाकर राख कर देती है, लेकिन उपरोक्त वर्णित बातें व्यक्ति को तिल तिल करके जलाती रहती हैं। अग्नि से जलने पर धुआं तो उठता है, लेकिन इस प्रकार से जलने पर धुआं भी नहीं उठता। आत्मा अंदर ही अंदर जलती रहती है। नदी तीरे च ये वृक्षाः परगेहेषु कामिनी मंत्रिहीनाश्च राजानः शीघ्रं नश्यन्त्य संशयम्। पंद्रह।